ईटीवी के खास कार्यक्रम Aamne Samne में आपका स्वागत है। मैं हूं राजेश तोमर। आज हमारे साथ हैं Dr. Louis Marandi. सूबे के सरकार में कल्याण मंत्री हैं और अगर लुइस मरांडी के पूरे करियर को आप देखें तो पहले ये शिक्षिका थी, एक कॉलेज में पढ़ाई करती थी, बाद में राजनीति जीवन में आई, दुमका से चुनाव ये जीती, उसके बाद आज रघुबर कैबिनेट में ये मंत्री हैं। ये किस तरह से काम करती हैं और ये कैसे राजनीति जीवन में आई, वो आज हम जानने की कोशिश करेंगे। कहा यह भी जाता है कि संगठन में इनकी अपनी एक पहचान है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भाई भी इनके काम की तारीफ करते हैं। सबसे पहले आपको हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत मैम।
नमस्ते।
सबसे पहले लोगों को ये जानने की इच्छा होगी कि आप एक शिक्षिका थी, Dr. Louis Marandi राजनीतिज्ञ कैसे हो गई?
देखिए, हम एक बहुत ही सुदूर गांव से आते हैं और जैसे कि सभी लोग जानते हैं कि दुमका एक पिछड़ा हुआ इलाका है, पिछड़ा हुआ ज़िला है।
जी।
तो जब पढ़े लिखे तो हम थे ही, तो मुझे लगा था कि और ज़िला में जब कभी-कभी घूमते हैं तो हमारा क्षेत्र संथाल परगना और दुमका कभी विकास को जो कहते हैं वो दिखता नहीं था।
जी।
और एक मन में एक दर्द था कि अगर हम अपने क्षेत्रों में विकास का काम करें तो आखिर कैसे काम करेंगे। जब हमारा शिक्षा दीक्षा हुआ था तो हमें याद है कि जब हम कॉलेज पढ़ा पढ़ने आते थे तो 12 से 15 किलोमीटर हम लोग पैदल आते थे। मैं स्वयं पैदल आई हूँ और तब कॉलेज का शिक्षा ग्रहण की थी।
जी।
उस समय गाड़ी भी उतना नहीं चलता था। तो यही सब एक दर्द था कि एक तो बेटियां पढ़ नहीं पाती हैं, गांव के लोगों को किसी भी तरह का सुविधा नहीं होता था। तो इस तरह का एक मेरा मन में दर्द था कि हम अपने क्षेत्रों के लिए कुछ हम कर सके या फिर जो सीधे साधे जनजाति समाज के लोग जो हैं उनके लिए हम कुछ कर सके और उसके लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिला कि राजनीति क्षेत्र में आना चाहिए।
किसी से प्रेरणा मिली या आप ऐसे आ गई?
नहीं, जब 2000 में झारखंड अलग हुआ तो कहीं ना कहीं हम लोग, चूँकि हम उस जाति से आते हैं, बाबूलाल मरांडी जी से हम लोगों का संपर्क हुआ और कहने के लिए एक हम लोगों का एक ही गोत्र है, तो ये बड़े भाई के जैसे थे वो, छोटी बहन जैसे वो हम हमको मानते भी थे।
जी।
और जब वो मुख्यमंत्री बने थे तो फिर उन्होंने बोला कि ठीक है पार्टी में काम करो। और जब पार्टी में हम लोगों ने काम करना शुरू किया तो एक एक तरह से उनका चेहरा देख के ही हम लोगों को, हम पार्टी में आए हैं। चूँकि राजनीति कभी-कभी किए नहीं थे, इतना करीब से देखे नहीं थे, लगता है कि पता नहीं राजनीति क्या चीज़ होता है। लेकिन एक होता है ना कि भरोसा, कोई अपना है, उस भरोसा के साथ हम राजनीति में आए थे।
तो शुरू से आप भाजपा से जुड़ी या किसी और भी पार्टी में थी?
नहीं, मेरा पहला पार्टी भारतीय जनता पार्टी है। हम अपने माँ जैसे पार्टी को मानते हैं।
तो संगठन में बाबूलाल की पकड़ जो थी बहुत ज़बरदस्त थी, हालांकि बाद में कुछ कारणों से वो अलग चले गए, लेकिन बाबूलाल के संगठन क्षमता से हर आदमी वाकिफ़ है।
आप संगठन में काम करती रही वहाँ पे, बहुत तेज़ी से आप भाजपा के मानचित्र पर वो उभरी, तो संगठन में किस तरह से काम करती थी?
देखिए, संगठन चूँकि मेरा पहला पार्टी भाजपा ही था और जो हम जिला संगठन से हम जुड़े, प्रदेश संगठन से जुड़े, राष्ट्र संगठन से जुड़े, तो एक एक लोगों का काम करने का तरीका तरीका हम देखते गए और हमको सब तरफ का जो अनुभव एक हमें मिला। तो एक है कि संघर्ष मेरा हमें हमेशा एक मेरा ताकत बन के उभरा है हमेशा, और हम संघर्ष से कभी पीछे नहीं रहते हैं, चाहे हमारे साथ कुछ भी हो जाए, लेकिन हम उस मुकाम तक पहुंचते हैं, उसके लिए जितना हमको टाइम लग जाए। तो बड़े बड़े जो हमारे अभिभावक पार्टी के रहे हैं उनके मार्गदर्शन में हम हमने काम किया, जो जनसंघी हमारे लोग हैं।
जब पिछले बार चुनाव जब पिछले बार चुनाव हो रहा था तो आपके आ, साथ में वहाँ के जो मुख्यमंत्री थे, सीटिंग एमएलए थे वहाँ पे, मुख्यमंत्री भी थे हेमंत सोरेन जी, लेकिन जब प्रधानमंत्री उस दौरा में आए तो मैं खुद चूँकि कार्यक्रम को कवर करने गया था, तो मंच पे प्रधानमंत्री बड़ी आपकी तारीफ करते थे। क्या संगठन में वहाँ पर जो आपके काम करने का जो तौर तरीका था, या ख़ास तौर पे एक महिला चेहरा के रूप में क्या कुछ था, चूँकि भीड़ बहुत ज़्यादा थी?
हमने बताया कि संगठन में काम करने में मुझे अच्छा लगता है और जो एक भारतीय जनता पार्टी एक विचारधारा की पार्टी है, उस विचारधारा से मैं स्वयं बहुत प्रभावित हूँ और इस विचारधारा में लाने के लिए हम अधिक से अधिक लोगों को प्रेरित करते हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी एक ऐसा पार्टी है जो एक विकास का गंगा हम जिसको कहते हैं देश में और राज्य में आज दिखने लगा है।
जी।
हम बस लोगों को यही बात बताते हैं कि भारतीय जनता पार्टी एक ऐसा पार्टी है जो सबका साथ सबका विकास कर सकती है। उसी आधार से हम लोग संगठन को हम मजबूत करते हैं।
तो जब आप चुनाव वहाँ से जीती तो क्या आपको लगता था कि आप मंत्रिमंडल में जगह लेंगी और मंत्री बनेंगी?
देखिए, मंत्रिमंडल तो हमने कभी सोचा नहीं था, लेकिन चूँकि चुनाव लड़ रहे थे, हम कोई छोटे लोगों से चुनाव नहीं लड़ रहे थे, लेकिन एक अपना विल पावर ज़रूर था और वहाँ दुमका के जनता के साथ हम हमेशा एक एक सुख दुख में एक एक क्षण में हम रहा करते थे। हम करीबन 2009 का चुनाव में हम पहले बार लड़े थे, तो उससे पहले और 3-4 साल पहले से हम तैयारी करते थे, तो बच्चा बच्चा तक मेरा चेहरा जानता है, लुइस दी लुइस दी, हमको हर लोग दीदी ही बोलते हैं।
हम्म।
तो उस हिसाब से हम सबसे मिले हुए थे और लोगों ने अपना प्यार अपना स्नेह इस रूप में दिया कि आज झारखंड विधानसभा या फिर झारखंड मंत्रालय तक हमको पहुंचा दिया।
जो संगठन में आप काम कर रही थी, चूँकि आप संगठन विस्तार के आ, मामले में अगर देखें तो जो आपकी वहाँ पर छवि है, जो आपकी पकड़ है, संगठन में भी आपकी वहाँ पर काफ़ी दखल है। तो भाजपा, चूँकि झारखंड मुक्ति मोर्चा का वो क्षेत्र कहलाता है, भाजपा ने जिस तरह से वहाँ पर पकड़ बनाई, साथ यही भी कारण होगा कि मंत्रिमंडल में आपको जगह मिला। उस संथाल परगना में जहाँ पर कि झामुमो की एक बहुत अच्छी पकड़ है, भाजपा अपनी पकड़ कैसे बनाई खासतौर पर?
देखिए, हम यहाँ पर कह सकते हैं कि झामुमो की अच्छी पकड़ थी, लेकिन अब वो नहीं रहा और हम लोगों ने घुसपैठ कर लिया है और हमारा पूरे संथाल परगना में भारतीय जनता पार्टी का संगठन आज के डेट में बहुत मजबूत है और दुमका बहुत मजबूत है।
हाल के दिनों में संथाल में भाजपा एक अपनी पकड़ बनाई है। आज पूरे अगर मंत्रिमंडल में देखें तो तीन मंत्री सिर्फ संथाल से हैं। लुइस मरांडी जी से और भी बात करेंगे, लेकिन वक्त एक छोटे से ब्रेक। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं बात कर रहा था मंत्री लुइस मरांडी जी से। लुइस मरांडी जी दुमका में एक बहुत ही जानी पहचानी नाम है और जिस तरह से मंत्रिमंडल में उनको जगह मिला वो एक तरह से रिवार्ड था कि जिस तरह से उन्होंने भाजपा के लिए काम किए। अब पूरी भाजपा की छवि और सरकार की छवि कहीं ना कहीं लुइस मरांडी जी के पास है। इस छवि को अगर ध्यान रखें मंत्री जी, तो कल्याण विभाग हाल के दिनों में बड़ी चर्चा में रही। अगर कुछ महिलाओं और कुछ बच्चों की मौत की बात करें तो ये कहा जाने लगा कि कल्याण विभाग बहुत बेहतर काम नहीं कर रहा, क्योंकि उस बच्चों को जिसको कि पोषाहार मिलना चाहिए, माँ जो कि गर्भवती थी उनको पोषाहार मिलना चाहिए, लेकिन विभाग की तरफ से वो नहीं मिल पाया। क्या कहेंगे?
देखिए, ये जो बच्चों की मौत वाला खबर इधर आया है हाल के दिन में, जो जमशेदपुर वाली खबर आई है, वो कल्याण से तो संबंधित है लेकिन समाज कल्याण से संबंधित है।
जी।
समाज कल्याण में जो हमारा आंगनबाड़ी केंद्र चलता है, ये राज्य में अड़तीस हज़ार आठ सौ बत्तीस हमारा आंगनबाड़ी केंद्र है और सभी केंद्र में हम आंगनबाड़ी केंद्र के माध्यम से गर्भवती माता, धात्री माता और तीन से छः वर्ष के बच्चों को, जीरो से तीन है, तीन से छः ये दो बैच है, उस हिसाब से हम लोग अलग-अलग चीज़ पोषाहार के रूप में उनको देते हैं। तो यहाँ दो तीन चीज़ हम आपको बताना चाहते हैं कि चूँकि मौत जो हुई है वो मामला आया है, कुपोषण से मौत हुई है। चूँकि उस हॉस्पिटल में जांच करने या फिर निरीक्षण करने हम अपने चले गए थे कि मामला क्या है, विभाग का नाम सामने आ रहा है, तो मेरे पास जो रिपोर्ट उन्होंने दिया है एक एक बच्चों का नाम के साथ है, किस कारण से किसकी मृत्यु हुई है। जुलाई का उन्होंने पूरा रिपोर्ट जो चालीस बच्चों का मौत हुआ उसमें मात्र एक बच्चे कुपोषण से मौत हुई है। तो हम ये नहीं कह रहे हैं कि कुपोषण से मौत और नहीं मौत, हम ये आपको बताना चाह रहे हैं कि कई विभाग ऐसा है कि जो एक साथ काम करती है लेकिन बाहर दिखता नहीं है।
जी।
जैसे आ, हमारा आई सी डी एस का काम है, समाज कल्याण का काम है कि हम कुपोषण से मुक्ति करने के लिए एक तो धात्री माता, गर्भवती माता जो पोषाहार उस समय के लिए हम देते हैं वो सही तरीके से वो सेवन करे। पता चला कि हम दिए और वो रख दिए तो फिर उसका तो कोई उपाय नहीं होगा।
ये तो आपके माध्यम से हम बताना इसलिए चाहेंगे कि लोगों को लगता है कि हम भोजन दे रहे हैं, लेकिन भोजन हम उन्हें नहीं दे रहे हैं। पर्टिकुलर पीरियड, उस पीरियड के लिए हम उनको हाँ सप्लीमेंट्री फूड दे रहे हैं।
सप्लीमेंट दे रहे हैं आप।
तो हम ये कह रहे हैं कि वो एज एक मेडिसिन के तरह ही है, वो अगर वो नहीं खाएंगे तो कहीं ना कहीं प्रभावित होंगे, इसीलिए ये चीज़ खाना चाहिए। तो जब बच्चे कुपोषण हो गए तो फिर आगे एमटीसी सेंटर ले जाया जाता है। तो एमटीसी सेंटर का संचालन हेल्थ विभाग करते हैं, तो वहाँ पर डॉक्टर रहते हैं, तो वहाँ पंद्रह दिन रहना होता है। पंद्रह दिन वो रह रहे हैं कि नहीं रहना, मैंने पेरेंट्स के साथ, माँ के साथ तो रहना ही होगा।
हम्म।
तो ये सारे चीज़ें हैं। साथ ही साथ आंगनबाड़ी केंद्र में हमारा अभी तो ऐसे पीडीएस के माध्यम से चावल आता है, तो समय से हमें चावल मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, वो खिचड़ी हम समय से दे पा रहे हैं कि नहीं दे पा रहे हैं,
मतलब कि कल्याण वाले विभाग में अगर पूरी चीज़ों को देखें प्रकरण को, तो कई विभागों का उसमें आ, हम्म, जो कुपोषित बच्चे हैं या जो महिलाएं हैं जो गर्भवती हैं, ये बराबर खबर में आई कि कई लोगों के पास खून की कमी थी, तो इसके लिए क्या कल्याण विभाग की तरफ से वो दवाएं बांटी जाती थी जो ग्रीन टेबलेट है या रेड टेबलेट है, या फिर वो वाकई में स्वास्थ्य विभाग का काम है?
समावेश है। जी। देखिए, ये जो टैबलेट है वो आंगनबाड़ी केंद्र के माध्यम से दिया जाता है, लेकिन अप्रूव्ड करते हैं हेल्थ विभाग, क्योंकि हम तो टेक्निकल हैं नहीं, मेडिसिन वाली बात है तो हेल्थ विभाग ही करेगा, लेकिन बांटने का काम आईसीडीएस के जो कर्मचारी हमारे हैं उनके माध्यम से होता है। लेकिन उससे पहले हम कहेंगे ना कि समय-समय पर उनको मेडिकल केयर बहुत ज़रूरी है, जांच बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आदिवासी लोग जो है बिल्कुल गांव में रहते हैं, अपने शरीर में क्या है नहीं है वो भी ज़रूरी नहीं है, जानकारी नहीं है। तो अभी हम लोगों ने शुरू किया है हेल्थ विभाग से बात उत कर करके भी, जैसे पिछले दिनों रांची में हम लोगों ने शुरू किया था, स्कूल से हमने शुरू कराया है आई चेकअप। तो अभी हम लोग 2000 बच्चों का आई चेकअप कराए हैं दोनों का कोलेब्रेशन से। तो इसी तरह से जगह-जगह मेडिकल कैंप करके उनका भी हम लोग चेकअप करेंगे।
कई लोग चर्चा करते हैं कि जो कल्याण विभाग है, हालांकि विभाग बहुत इस राज्य के हिसाब से देखें काफ़ी महत्वपूर्ण है, लेकिन इस विभाग को बहुत लोग जानता नहीं। क्या क्या स्कीम्स आपके विभाग में है और लोगों को क्यों उसकी जानकारी नहीं मिल पाती?
नहीं, कल्याण विभाग का क्या है ना कि आ, हम कह सकते हैं इसको जो आ, थोड़ा सा गैप फीलिंग हम कह सकते हैं। कल्याण विभाग में सारा विभाग मिला हुआ है।
जी।
अब आ, पहले तो कल्याण विभाग था नहीं, ये जनजाति अफेयर्स टाइप का ये जब अटल जी प्रधानमंत्री थे उस, उस समय ये शुरुआत हुआ है। तो इसमें इसलिए किया गया था कि जनजाति समाज के लोग सब विभाग में जल्दी नहीं जा पाते हैं और उनका जो ज़रूरत का चीज़ है, जैसे उनके यहाँ से सिंचाई का भी, कल्याण से सिंचाई का भी काम होता है, तालाब का भी काम होता है, सड़क का भी काम होता है, विद्यालय भी है हमारे यहाँ।
कल्याण एक सौ बत्तीस विद्यालय हमारे यहाँ है, हमारे यहाँ हॉस्पिटल भी है जो आईटीडी हॉस्पिटल हम कहते हैं कहते हैं। तो हर चीज़ इसमें है, लेकिन इस वो बिल्कुल जंगल किनारे किनारे ये काम होता है, तो उस क्षेत्र के लोगों को तो पता है, लेकिन पूरे राज्यों में अब तो धीरे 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 पता चल रहा है। नहीं जानकारी होने का आ, मुझे जो समझ में आता है, राज्य के सत्रह साल अभी चल रहा है हमारा सत्रह साल, सत्रहवां साल, लेकिन उस विभाग के माध्यम से कौन सा काम होता है जब तक हम नहीं प्रचार करेंगे तो आम पब्लिक कैसे जानेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो हमारे यहाँ से हॉस्पिटल चलता है, हमारे यहाँ से विद्यालय चलता है, हमारे यहाँ से स्कॉलरशिप मिलता है, हमारे यहाँ से सिंचाई का काम होता है। हम प्रचार करेंगे तभी ना होगा, अगर हम प्रचार नहीं करेंगे तो ये कोई बता नहीं सकता है। हम बहुत छोटा उदाहरण आपको दे रहे हैं कल्याण विभाग का। जैसे हेल्थ विभाग के माध्यम से या माननीय मुख्यमंत्री जी, जो मुख्यमंत्री असाध्य रोग का अगर हम एक उदाहरण के लिए आपको दें, अभी एक लाख से या पचास हज़ार से पाँच लाख तक हम लोग सरकार के माध्यम से जाता है। कल्याण विभाग में तीन से पाँच हज़ार तक मिलता है जो S T S C O B C जो गांव में रहते हैं, किसी को अपेंडिक्स हो गया है, किसी का हाथ टूट गया है, किसी का आँख ऑपरेशन हुआ करना है, इस तरह का। लेकिन पहले था कि किसी को पता तक नहीं है। हम जिस भी फील्ड में जाते हैं।
कल्याण विभाग बहुत सारे स्कीम्स चला रही है, बहुत सारे कार्यक्रम चलाती है, लेकिन आम लोगों को पता नहीं है। लेकिन हालांकि कार्यक्रम अगर आप आदिवासी या गैर खास ऐसे जगहों पे जहाँ पे कि जनजातीय लोग निवास करते हैं, वहाँ पर कई कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। और भी विस्तार से बात करेंगे, वक्त अभी छोटे से ब्रेक। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। हम बात कर रहे थे कल्याण विभाग का। अगर कल्याण विभाग के कामकाजों को देखें तो कई कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है कि इन कार्यक्रमों के बारे में लोगों को ज़्यादा जानकारी नहीं है। लेकिन जो कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, अगर हम उसकी अचीवमेंट की बात करें, अगर विभाग के आ, उन तारीफों की बात करें, तो क्या आप कल्याण विभाग के पास जो आंकड़ा है उसके हिसाब से कह सकता है कि कल्याण विभाग बहुत बेहतर काम कर रही है?
देखिए, हम आपको बता रहे थे कि कल्याण विभाग,
चूँकि हमेशा कहीं ना कहीं किसी न किसी वजह से कल्याण विभाग चर्चा में है।
हाँ, हम यही बता रहे हैं कि देखिए कल्याण विभाग का काम छोटा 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 होता है जो कि दिखता नहीं है। तो इसीलिए जो विभागीय मंत्री जो होता है एक विभाग का गार्जियन होता है, और अगर वो गार्जियन सामने वालों को नहीं बताएगा तो उस विभाग को कोई जानकारी माने किसी को नहीं हो सकता है। इसीलिए सबसे पहले तो विभाग का जो जितना जितना स्कीम चलता है उसका प्रचार प्रसार होना चाहिए। हम छोटा सा पूरा करना चाहते हैं कि वो जो हम हेल्थ विभाग का बता रहे थे, कल्याण हेल्थ, तो उसमें जो उदाहरण हम दे रहे थे कि हमारे यहाँ से इतने इतना इतना राशि लोगों को मिलता है कि वो अपना इलाज करा सके, तो वो सिर्फ हम उदाहरण आपको दे रहे हैं।
तो क्या कोऑर्डिनेशन नहीं हो पाता विभाग के बीच में जो उनको लाभ नहीं मिल पाता?
तो नहीं नहीं, विभाग के विभाग में तो कोऑर्डिनेशन है, लेकिन उसका सिस्टम है, डायरेक्ट यहाँ से नहीं मिलेगा। जिला कल्याण का जो हमारा ऑफिस है हर एक जिला में है। अभी हम जहाँ भी जाते हैं हम अपने स्पीच में ये बात ज़रूर बोलते हैं कि कल्याण विभाग आपको ये देती है, आपको ये देती है।
तो क्या आपके माध्यम से कभी ये मॉनिटरिंग करने की कोशिश हुई कि जो राशि जारी है उसका खर्च हो रहा नहीं हो रहा है?
नहीं, अभी हमने दो सालों से देखा है। जब हम मंत्रालय ज्वाइन किए थे उस समय मेरा जितना इस मद में पैसा था वो वापस हो गया था, और जब से हम आए हैं तो डिमांड आने लगा कि राशि खर्च हो गई, राशि खर्च हो गई, तो और पैसा दीजिए।
अगर कल्याण विभाग के तहत कुछ रोजगार की बात थी कि जो बहुत पिछड़ी, खासतौर पर जो जनजातीय लोग हैं उनके नियोजन की बात होगी, तो जो टारगेट था क्या विभाग उस टारगेट को मीट कर पाया?
देखिए, कल्याण विभाग सीधा सीधा नियुक्ति तो बहुत ज़्यादा नहीं हुआ है, लेकिन सत्रह सालों में जो नहीं हुआ वो इन दो ढाई सालों में हुआ है।
जी।
राज्य में बहुत पहले से एक डिमांड आया था, जो हमारे इस राज्य के आदिम जनजाति लोग रहते हैं तो उनका हमेशा से डिमांड रहा है कि हमारा सीधी नियुक्ति हो।
जी।
सीधी नियुक्ति भी आखिर हम लोग बहुत प्रयास कर रहे थे, लेकिन इस साल माननीय मुख्यमंत्री जी ने सहमति दी और उन्होंने अपने हाथों से नियुक्ति पत्र दिया है और नौ सौ छप्पन लोगों को हम लोग आदिम जनजाति के लोगों को नियुक्ति ऑलरेडी दे दिया है।
जी।
दूसरा, हम रोजगार की अगर हम बात करेंगे तो जो अभी तो भारत सरकार माननीय प्रधानमंत्री जी भी और माननीय मुख्यमंत्री जी भी फोकस किए हुए हैं स्किल डेवलपमेंट को, तो एक कल्याण गुरुकुल हमारे यहाँ भी है जो इंटरनेशनल लेवल का हम लोगों ने ट्रेंड कर रहे हैं, जो सिंगापुर वगैरह से हमारे अधिकारी लोग बात करके आए हैं और शुरुआत भी हो गया है। तो स्किल डेवलपमेंट के माध्यम से हमारा जो एक प्रेजा फाउंडेशन है और कल्याण गुरुकुल हम लोग नाम दिए हैं, उसके माध्यम से ट्रेंड हो रहे हैं और अब तक कम से कम हम लोग सत्रह सौ सत्तावन लोगों को उसमें से जॉब दिए।
आपकी अगर संथाल की बात करें, चूँकि आप वहाँ के मंत्री हैं और संगठन में बड़ा चेहरा आपका है, वहाँ पे आदिम जनजाति के लोग बहुत ज़्यादा हैं, चाहे पहाड़िया जनजाति से जुड़े लोग हों, तो उनके लिए जो सरकार की तरफ से बार बार कहा जाता था कि ऐसी प्रजाति जो कि विलुप्त हो रहा है उसको संरक्षण करने के लिए और उनको सही तरीके से समाज में लाने के लिए कल्याण विभाग को खास जिम्मेदारी दी गई थी, कितना वो प्रोग्रेस कर रहा है, कितनी उसकी तरक्की हो रही है?
नहीं, नियुक्ति तो उनकी भी हुई है।
जी।
संताल परगना में भी फिफ्टी फिफ्टी यहाँ खूंटी एरिया में हुआ फिफ्टी और फिफ्टी संताल परगना में हुआ है। अभी हम लोगों ने आदिम जनजाति विकास प्राधिकार का गठन किया है, उसके तहत भी काम चल रहा है। दूसरा आपको हम बताना चाहते हैं कि एक दो जिला, एक पूर्वी सिंहभूम और दुमका जिला को लिया गया है, जो अति निर्धन गरीब परिवार का जो दो हज़ार परिवार को चयन किया गया है। एक एनजीओ जयपाल है, जयपाल और बंधन के संयुक्त रूप से और कल्याण विभाग के बीच में एमओयू हुआ है। और जो बहुत ही गरीब परिवार है उन लोगों को खोज सर्वे हो रहा है, अंतिम चरण में सर्वे है, और उनका आर्थिक स्थिति कैसे हो, उन पोषण कैसे मिले उनको, इस तरह का काम हो रहा है और उनका अर्थव्यवस्था मजबूत करने के लिए ये काम चल रहा है।
हालांकि एक दुमका से जुड़ा मामला है, कल्याण विभाग से जुड़ा नहीं मामला है। दुमका जहाँ से कि आप आती हैं, दुमका हाल के दिनों में काफ़ी सुर्खियों में रहा। पहले एक बच्ची जो कि इस कॉलेज में पढ़ रही थी, उसको उसके साथ में कॉलेज के ही कुछ दोस्तों के द्वारा किया गया और अभी एक और घटना घटी जिसमें कि दिन दहाड़े कह सकते हैं आप कि एक लड़के के साथ में दुष्कर्म हुआ। दुमका में हाल के दिनों में महिलाएं थोड़ी असुरक्षित दिखती हैं, क्या कहेंगी?
आपने बिल्कुल ठीक कहा कि दुमका में पिछले दो महीना से इस तरह की घटना में वृद्धि हुई है, चाहे कारण जो भी हो, हम स्वीकार करते हैं इस चीज़ों को।
जी।
कहीं ना कहीं मॉरल में थोड़ा सा कमी तो आई है, नैतिक शिक्षा देने की आवश्यकता है। लेकिन जहाँ तक पिछले घटना भी है और अभी वाली जो घटना है, अभी वाले चूँकि हम स्टेट में नहीं थे इसलिए तुरंत हमको समय पता नहीं चल पाया। आ, लेकिन हम प्रशासन के, चाहे पुलिस प्रशासन हो या जिला प्रशासन, हम उनके संपर्क में थे और तुरंत हमने निर्देश दिया था कि जो भी इस अंजाम को दिया है, जो भी आखिर कोई भी हो, वो बख्शा नहीं जाना चाहिए और इस तरह का घटना बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
हालांकि इस वाले घटना में पुलिस बहुत तत्परता से कार्रवाई की और सारे आरोपी पकड़े गए, लेकिन जो हाल के दिनों में इस तरह की घटनाएं घटी हैं, आम जो महिला वहाँ की है, चूँकि आपसे थोड़ा ज़्यादा अपेक्षा रखती होंगी, आप मंत्री हैं, आपका एक चेहरा सामने आया है जो बहुत मजबूत चेहरा है, ऐसे में दुमका और आसपास के इलाकों में महिलाएं सुरक्षित हों, इसको लेके क्या आपकी तरफ से कोई प्रयास?
देखिए, एक तो है कि लॉ एंड ऑर्डर ठीक ठीक हो, उसमें कहीं अगर थोड़ा सा थोड़ा सा दिखता है तो जो हॉस्टल में हमारे बच्चे रहते हैं तो एक तो समय समय पर गार्जियन के साथ मीटिंग होना चाहिए या फिर काउंसलिंग करने की बहुत आवश्यकता है कि हमारे बच्चे किस लाइन पर जा रहे हैं और नहीं जा रहे हैं।
जो वहाँ पे जो खासतौर पे जो बच्चियाँ स्कूल कॉलेज आती हैं, महिला ऐप शुरू किया गया, शक्ति ऐप शुरू किया गया, बहुत कड़ाई से बहुत चीज़ें पालन नहीं होती हैं। कहीं ना कहीं महिलाएं अगर इस तरह की कुछ भी घटना घटती हैं तो आम जो छवि है, संथाल बहुत ही शांतप्रिय जगह माना जाता है, बहुत ही अपराध मुक्त माना जाता था, लेकिन हाल के दिनों में थोड़े अपराध में वृद्धि हुई है, खासतौर महिलाओं के खिलाफ। ऐसे में बतौर मंत्री और ख़ासतौर पे चूँकि झारखंड में आप संथाल से हैं, वहाँ की एक आप जानी पहचानी नाम है, महिलाएं सुरक्षित हों, छात्राएं सुरक्षित रूप से स्कूल जाएं, कॉलेज जाएं, क्या सरकार के तरफ से कोई पहल होगी इस पर?
आ, सरकार के संज्ञान में सारी चीज़ें हैं या सारी घटनाएं हैं और पिछले घटना के विषय में माननीय मुख्यमंत्री जी से भी बात हुई थी। इस घटना के बाद हमारे अभी भेंट नहीं हुई है, लेकिन अपराध है और बड़ा अपराध है, इस विषय में सरकार बिल्कुल गंभीर है। आने वाला समय में पुनरावृत्ति इस तरह का नहीं हो, सरकार गंभीर कदम उठाएगी।
बिल्कुल, हम बात कर रहे थे मंत्री लुइस मरांडी जी से, हमने कई विषयों पर बात की और ख़ासतौर पर कल्याण कल्याण विभाग कई काम कर रही है। हालांकि प्रचार प्रसार की जरूरत है, लोगों में थोड़ी जागरूकता की जरूरत है। आज इस कार्यक्रम में इतना ही। जब हम अगली बार मिलेंगे एक नए सस्य साथ मिलेंगे, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। नमस्कार।